हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे हैं, पढ़ाई को अच्छे से कंटिन्यू कर रहे हैं। मैं हूं प्रशांत माहेश्वरी और fun with physics YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये जो क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं ये आईआईटी में आया हुआ क्वेश्चन है, जिसे मैंने कम्युनिटी टैब पर भी डाला था। बहुत सारे बच्चों ने, बहुत सारे तो नहीं, कुछ बच्चों ने मेरे को इसका रिप्लाई व्हाट्सएप पर भी किया है। वो ये देखते हैं कि अगर मैं कमेंट बॉक्स में वो काम कर दूंगा तो शायद बहुत सारे बच्चे मजाक उड़ा देंगे। ऐसा नहीं, आप कमेंट करके भी उसका सॉल्यूशन देंगे, कोई मजाक नहीं उड़ाने वाला आपका। आपने कम से कम ट्राई तो किया है, ठीक है। चलो तो इसका सॉल्यूशन देखते हैं। देखो दो तरीके हैं इस क्वेश्चन को करने के लिए। पहला है ट्रिक मेथड। ट्रिक मेथड मतलब आपका कॉमन सेंस अगर काम आ गया तो ये क्वेश्चन हाथों हाथ सॉल्व हो जाता है। दूसरा है आपको एक्चुअल मेथड पता होना चाहिए, एक्चुअल पैटर्न पता होना चाहिए जिससे आप इसे सॉल्व कर सकें, ठीक। क्वेश्चन को अगर मैं देख पा रहा हूं बच्चों तो इस क्वेश्चन के अंदर आपको वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी दे रखी है। वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी का format A capital R minus small R के फॉर्मेट में दिया हुआ है और ये बोल रहा है कि ये वाला जो वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी है ये लेस देन आर के लिए ही काम करेगा। मतलब अगर हमारे पास में पूरा स्फेयर है तो वो स्फेयर के अंदर ही काम करेगा, बाहर इसका कोई रोल नहीं है, ठीक है, बाहर इसका कोई रोल नहीं है। दूसरा टोटल चार्ज जो है इसका, अगर मैं पूरा total charge capital R radius का अगर मैं टोटल चार्ज देखता हूं दैट इज कैपिटल क्यू, ठीक है, पूरे का चार्ज कैपिटल क्यू है और इसके अंदर जब जा रहे हो तो फिर आपको चार्ज इस पैटर्न से देखना है, ठीक है, ये बात तो ऑल राइट। फिर क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, the value of A in terms of Q and R is. अब ये क्वेश्चन जो है आप आसानी से भी सॉल्व कर सकते थे यूनिट मेथड से। कैसे वो समझाता हूं मैं, पहले यूनिट मेथड समझाता हूं। तो यहां से ए का फॉर्मूला जब आप बनाएंगे, आपको ए का फॉर्मूला ही तो चाहिए, वो बनेगा rho divided by capital R minus small R, ठीक है। रो क्या है, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी है जिसकी यूनिट होती है कुलाम पर मीटर क्यूब, और नीचे रेडियस वाला पैटर्न ही आ रहा है, डिफरेंस इन रेडियस, रेडियस ही है, तो ये भी मीटर में ही मेजर होगा। टोटल अगर आप देखेंगे तो ये यूनिट बनेगी कुलाम पर मीटर फोर, ठीक है, ये यूनिट बन रही है। अब आपको ऑप्शन में अगर आप देखें तो मैं ऑप्शन लिख देता हूं। फर्स्ट ऑप्शन है कुछ इस तरीके से, सेकंड ऑप्शन है कुछ ये, थर्ड ऑप्शन है ये, और फोर्थ ऑप्शन है ये। आपको इन सभी ऑप्शन में से ये देखना है कि किस ऑप्शन में ये यूनिट मैच हो रही है। बस इतना काम करते आपका काम हो जाता। तो हम देखते कुलाम मतलब चार्ज एक बार ही आना चाहिए, तो हम देखते हैं कि इस वाले में भी चार्ज दो बार आ रहा है, इस वाले में भी चार्ज दो बार आ रहा है, कुलाम स्क्वायर, तो मतलब ये तो नहीं बैठ सकता, ये दोनों तो ऑटोमेटिकली कैंसिल। फिर इन दोनों में चार्ज एक एक बार ही आ रहा है, तो ये हो सकता है। नीचे एम की पावर 4 मीटर 4 होना चाहिए। यहाँ पे देखो मीटर 4 हो रहा है, लेकिन यहाँ पे मीटर 4 नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब है ये करेक्ट ऑप्शन है। एक तरीका ये था जो बिल्कुल सही है, ठीक है। मेथड से भी मैं आपको करवाऊँगा अभी, तो मेथड देखिए, ये पता चला किस तरीके से ऑप्शन चूज कर सकते थे। ये वो तरीका था जो कॉमन सेंस से भी हो सकता था, कॉमन सेंस से भी हो सकता था। चलिए काम करना चालू करते हैं। ऑलराइट, तो वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी अगर आप सभी को पता है तो हमने इस चीज को कुछ ऐसा लिखा था, D Q divided by D V भी लिख सकते हैं, is equals to A capital R minus small R. बताओ ऐसा लिख सकते हैं? हम्म, चलिए, तो डी क्यू क्या होगा? तो D Q will be A R minus small R O D V. जिन बच्चों को D V change in volume नहीं लिखना आता उन सभी के लिए बता देता हूं, मैथमेटिक्स वाले बच्चों को तो पता होगा। ये होता है 4 pi R square D R. D V हमेशा ऐसा लिखा जाता है, dV is equals to 4 pi R square D R. अब ये कैसे आया? बहुत सिंपल सा तरीका है। अगर मैं इसका इंटीग्रेशन भी कर देता हूं, तरीका बताता हूं, अगर मैं इसका इंटीग्रेशन भी कर देता हूं तो आपको पता चलेगा 4 पाई तो बाहर रहेगा और आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन करोगे तो आर की पावर 3 डिवाइडेड बाय 3 आ रहा है। गौर कीजिएगा 4 बाई 3 पाई आर क्यूब आ रहा है, वॉल्यूम आ रहा है नहीं आ रहा है, वी आएगा नहीं आएगा। तो एक तरीका तो समझने का ये भी होता है। और वॉल्यूम और क्या होता है, वॉल्यूम अगर आप देखेंगे तो आपको ये पता चलेगा, जैसे अगर मैं क्यूब की बात कर लेता हूं, क्यूब की अगर मैं बात कर लेता हूं तो क्यूब का वॉल्यूम निकालने का तरीका एक तो एल बी एच है, आप सभी को पता है एल बी एच, ठीक है, जहां एल ये है, बी ये है, और मैं उल्टा लिख गया क्या, एच ये है और ये, इसको एल मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, वैसे उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो ये ऊपर वाला दिखाई दे रहा है आपको, ऊपर वाला पार्ट, ये क्रॉस सेक्शन एरिया है इसका। कौन सा एरिया है? क्रॉस सेक्शन एरिया ए। और अगर इस ए को मल्टीप्लाई कर दिया जाए किससे, थर्ड साइड से, तो भी वॉल्यूम आता है, आता है। अगर इसके छोटे से पार्ट का ही देखना होता तो मैं इस ए को डी एच से मल्टीप्लाई करता, डी एच से। ऐसे स्क्वायर की बात करते तो स्क्वायर का एरिया ए, इसको मल्टीप्लाई करो चेंज इन वैल्यू से, that is D R. Square का एरिया 4 पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। तो वो तरीका यूज किया गया है। हम यहां पर काम करते हैं तो हमने लिखा D Q is equals to A capital R minus small R, और डीवी की जगह ए डी आर लिखेंगे। डीवी का फॉर्मेट ए डी आर ही होता है, वेयर ए इज एरिया, ठीक है, और स्क्वायर के लिए एरिया होता है 4 पाई आर स्क्वायर।
ठीक है। और नेक्स्ट है थर्ड रिमेनिंग साइड जो कि डी आर है। स्फीयर के लिए तो सारी आर ही होती है भैया, तो डी आर आएगा। चलिए अब डी क्यू से मेरे को क्यू चाहिए तो यहाँ पे भी मेरे को इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। ये टोटल चार्ज निकालना है तो जीरो से लेकर कैपिटल आर तक और ये जीरो से लेकर कैपिटल क्यू तक। हम्म, चलिए तो डी क्यू का तो हो जाएगा क्यू, आप देखोगे तो क्यू ही आएगा सॉल्व करोगे तो। ए हमें कैलकुलेट करना है तो बाहर निकालो इस रामायण को। फोर पाई कांस्टेंट है, हमें देखना है, ये सारी चीजें कांस्टेंट थी, बाहर निकल गई। आर स्क्वायर को इससे मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा, अंदर कुछ ऐसा होगा R square into capital R, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे ये आएगा माइनस आर स्क्वायर को आर से मल्टीप्लाई करोगे तो आर क्यूब हो जाएगा, यही तो होगा। और इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो it will be R square capital R minus R cube और डी आर। बताओ भाई यही है क्या? हम्म, चलिए ए तो ऐसा का ऐसा, फोर पाई ऐसा का ऐसा, इंटीग्रेशन करो यार, आप इंटीग्रेशन करो बच्चों। इंटीग्रेशन करोगे तो आपको पता चलेगा कि कैपिटल आर तो बाहर आ जाएगा, कांस्टेंट वैल्यू है। आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होगा, आर की पावर थ्री डिवाइडेड बाय थ्री, है ना, माइनस आर क्यूब का क्या होगा, आर की पावर फोर डिवाइडेड बाय फोर। और ये इंटीग्रेशन आपको आने चाहिए, नहीं तो मैं वीडियो का लिंक शेयर कर दूंगा, किसी को चाहिए तो। डन हुआ। अपर लिमिट ही रखो, लोअर लिमिट तो जीरो है, तो अपर लिमिट जैसे ही रखेंगे it will be A into four pi. फिर देखो यहां पर कैपिटल आर रखो तो ये कैपिटल आर की पावर थ्री और ये आर, ये कैपिटल आर की पावर फोर हो जाएगा डिवाइडेड बाय थ्री, और यहां पे कैपिटल आर की पावर फोर डिवाइडेड बाय फोर, यही होगा क्या? एलसीएम लेके काम करो तो चार तीन बारह, ट्वेल्व हो जाएगा, और four R four minus three R four, R four ही रहेगा। तो हम देखते हैं कि ये जो चार्ज आ रहा है, charge will be A, A into four pi into R की पावर फोर डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, यही आ रहा है। हमें तो ए चाहिए, तो ए क्या हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा क्यू मल्टीप्लाई होगा ट्वेल्व से डिवाइडेड बाय आर की पावर फोर और फोर पाई। ओके, मैंने फोर पाई को सॉल्व नहीं किया तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा, तो ये हो जाएगा three Q divided by pi R की पावर फोर। ये मेथड था सॉल्व करने का। इस मेथड से देखोगे तो एक लंबा पैटर्न बन गया, ठीक है। और अगर आप यूनिट वाइज जाते तो ये बहुत जल्दी सॉल्व हो जाता। क्लियर हुआ ये, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलो, तो ये था आपके पास में क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। अब देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या होगा। डन, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। उम्मीद करता हूं ये वैसे समझ में आ ही गया होगा आप सभी को।
तो जब भी वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी दिया हुआ हो और वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी फिक्स नहीं हो, देखो जैसे जैसे आर चेंज होगा वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी चेंज होता जाएगा। उस केस में चार्ज कैसे निकालते हैं मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। चार्ज ही तो निकाला और फिर अपन ने उस चार्ज से एक ही वैल्यू निकाल ली। अब देखो आगे, आगे बोल रहा है कि आपको electric field कैलकुलेट करना है इनसाइड द स्फीयर, उस स्फीयर के अंदर electric field कितना होगा ये आपको कैलकुलेट करना है। वापस से इस वाले को भी, इस वाले को भी यूनिट मेथड से सॉल्व किया जा सकता है। कैसे मैं बताता हूं। electric field किसी भी पॉइंट चार्ज के कारण देखो, electric field is equals to होता है K Q divided by R square, और के को यहां पे के यूज नहीं करते, ये one upon four pi epsilon naught लिखते हैं और Q divided by R square. मैं आपको मोटा मोटा समझा देता हूं, फोर पाई की कोई यूनिट नहीं होती, यूनिट होती है एक तो एप्सिलॉन नॉट की, एक चार्ज की और एक रेडियस की, ठीक है। तो आपके ऑप्शन में एक तो एप्सिलॉन नॉट होना चाहिए, एक बार, एक बार ही चार्ज होना चाहिए और दो बार नीचे रेडियस होनी चाहिए। अगर ऐसी यूनिट मैच खा जाती है तो वो आपका ऑप्शन है, और अगर नहीं खा रही है तो फिर ऑप्शन नहीं, ठीक है। आप गौर कीजिएगा, ये सारा, सारे ऑप्शन चूज कर लो, सारे में देखो आपको आसानी से देखने को मिल जाएगा कि ये तरीका किस में मैच खा रहा है, किस में एक बार एप्सिलॉन नॉट है, एक बार क्यू है, एक बार आर स्क्वायर है। अगर ये आपको मिल गया तो आपका काम आसानी से हो जाएगा, ठीक है। जल्दी से देखिएगा क्योंकि मेरे को तो पता है ये सॉल्व हो रहा है इस मेथड से। तो यूनिट मेथड बहुत काम आता है, आप वहां से यूनिट निकाल लेते हैं एप्सिलॉन नॉट की, क्यू की और आर की वैल्यू पुट करते हैं और फिर देखते हैं कि किसमें यूनिट सेटिस्फाई हो रही है, वो इसका आंसर आप यूनिट से भी दे जा सकते हो, ठीक है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं आपको मेथड बताता हूँ एक्चुअली में ये कैसे काम हो रहा होगा। तो हमने बोला कि भैया ये पूरा स्फीयर, हमें इस पॉइंट के ऊपर electric field कैलकुलेट करना है जो सेंटर से स्मॉल आर डिस्टेंस के ऊपर है। तो ऐसा गोला बना लेते हैं, हम्म, और वही ऐसा एरिया और electric field इस तरफ जाएगा। ये सब काम करने वाली बात है ना, देखी जाएगी। हमें क्या पता होना चाहिए भैया इसके अंदर कितना चार्ज है। गॉस लॉ लगाने के लिए आपको सिर्फ ये चाहिए कि इसमें कितना चार्ज है, समीशन क्यू की वैल्यू पता होनी चाहिए। तो यहां से समीशन क्यू निकालते हैं, summation Q is equals to rho D V, बताओ यही होना चाहिए उसका इंटीग्रेशन। अरे बताओ क्या होता है, Q divided by volume is equals to ही तो रो होता है, तो Q is equals to क्या होगा, रो इंटू we. मेरे को तो पूरा निकालना था तो रो को मैं डीवी से मल्टीप्लाई करूंगा, ठीक है। रो आपको पता है क्या भैया, A multiplied capital R minus small R, dV अपन सॉल्व करके आए हुए हैं, four pi R square D R, बताओ भाई। और थोड़ी देर पहले इस रामायण को सॉल्व किया है हमने एग्जैक्टली, कहां से लेके कहां तक, जीरो से लेकर आर तक।
समीशन क्यू निकालने का तरीका तो यही है। हाँ, वही ए और फोर पाई जल्दी से बाहर निकालो, ए और फोर पाई को जल्दी से बाहर निकालो बच्चों। अंदर क्या, कैपिटल आर आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई होगा और आर क्यूब से, बीच में माइनस और यहां पर डी आर। बताओ भाई इसी को ही सॉल्व करना है? अरे इसी को ही तो सॉल्व करना है। फिर काम करना चालू करो जल्दी से। ए ऐसा का ऐसा, फोर पाई ऐसा का ऐसा, काम करते हैं। कैपिटल आर तो कांस्टेंट है, ये आर की power three divided by three minus R की पावर फोर डिवाइडेड बाय फोर। बताओ यही सॉल्व किया था क्या, जीरो से लेकर स्मॉल आर तक। अब वहां पर तो कैपिटल आर था इसलिए वैल्यू पुट करी, यहां तो स्मॉल आर है, अंदर भी स्मॉल आर है, सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, यही आएगा भैया, यही है summation Q, that is summation Q. और समीशन क्यू में ए का वैल्यू आपको पता है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से, वो पुट करो, वो कहां जाएगा। तो समीशन क्यू का एग्जैक्ट वैल्यू ए की वैल्यू पुट करने पर मिलेगा। ए का वैल्यू कितना है, that is three Q divided by pi R four, ये ए का वैल्यू मल्टीप्लाइड विद फोर पाई, और अंदर चल रहा है capital R R cube divided by three minus R की पावर फोर डिवाइडेड बाय फोर। ठीक है, ये बात तो पाई से पाई की रामायण कैंसिल, ट्वेल्व हो जाएगा क्या, twelve Q divided by R की पावर फोर, और यहां पे capital R R cube three R की पावर फोर और four, that is summation Q बच्चों, ये समीशन क्यू है। ठीक, काम करने की कोशिश करते हैं, आप चाहें तो इसको अंदर लेके जा सकते हैं। चलो काम करते हैं। तो हमने देखा according to Gauss law E dot D S, और ई डी एस ही लिख देता हूं, is equals to summation Q divided by epsilon naught. Summation Q twelve Q divided by R की पावर फोर और एप्सिलॉन नॉट और लगाओ, आर आर की पावर थ्री, थ्री आर की पावर फोर, फोर। ठीक है, ये बात तो summation Q divided by epsilon naught कर दिया है। फिर ई तो कांस्टेंट होगा है ना, और डी एस का क्या आएगा, एस, और एस क्या, इसका area that is four pi R square, मैं डायरेक्ट कर रहा हूं, यही तो होगा, इसके अलावा थोड़ी कुछ हो सकता है। चलिए ये फोर पाई डिवाइड में जाएगा, आर स्क्वायर भी डिवाइड में जाएगा। चलिए तो electric field क्या हो जाएगा, electric field will be twelve Q divided by R की power four, four pi epsilon naught, four pi epsilon naught और स्मॉल आर स्क्वायर है ना।
देखो भाई कहीं गलती है तो यही आंसर है, बस इसको थोड़ा सा जोड़ तोड़ मरोड़ करके काम करना पड़ेगा। आर स्क्वायर को अंदर लेकर के जाओ, आर स्क्वायर को अगर मैं अंदर लेकर के जाता हूं तो नीचे भी आर स्क्वायर आएगा और यहां पर भी आर स्क्वायर आएगा, यही होगा। तो इसको कैंसिल करो और इसे कैंसिल करोगे तो यहां पे आर की पावर टू हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के ये रामायण कुछ ऐसी, यही बच रहा है। फिर आप आगे क्या कर सकते हैं, आप चाहें तो स्मॉल आर को बाहर निकाल सकते हैं, अदरवाइज इसको ऐसा ही रखिए, इसको अंदर ले जाइए। ये जो आर फोर दिखाई दे रहा है ना, इस आर फोर की जगह आप आर स्क्वायर को अंदर ले जाइए। देखो इससे फायदा क्या होगा, ये तो यहाँ पे थ्री लिख थ्री हो जाएगा, three Q divided by pi epsilon naught R square, ठीक है। अब देखना आर स्क्वायर अंदर जा रहा है तो आर स्मॉल आर यहां पे आर स्क्वायर और three R square capital R square और फोर यहां पे था, एक आर से एक आर कैंसिल। मैं इसको अगर अच्छे से लिखता तो मैं इसे कुछ ऐसा लिखता बच्चों, one by three small R divided by capital R minus small R divided by capital R का स्क्वायर और वन बाई फोर। देखो देखिए ये electric field का फॉर्मेट आपको दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा है? और मैं आपको यही बोल रहा था, एक बार क्यू आना चाहिए, एक बार एप्सिलॉन नॉट आना चाहिए और दो बार आर आना चाहिए। इसके अलावा ये भी यूनिट लेस है और ये भी यूनिट लेस है, ठीक है। तो यूनिट तो इन्हीं से बन रही है, इससे कोई यूनिट बन ही नहीं रही है electric field, और यही एकमात्र ऑप्शन है, देख लीजिएगा, ठीक है। चलो आगे देखो, ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी थ्री के अंदर क्या बोल रहा है, electric field आउटसाइड निकालना है, बाहर। बाहर अगर निकालना है तो टोटल चार्ज तो क्यू ही है, समीशन क्यू की वैल्यू क्यू है, ठीक। तो आपका तो electric field पॉइंट चार्ज के इक्विवेलेंट ही आएगा, that is K Q divided by R square, ठीक है। और देख लीजिए कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है। हाँ भाई, बाहर जो है वो स्मॉल आर लिखिएगा, बाहर स्मॉल आर आएगा, K Q divided by small R square है ना। ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है, इसके अंदर बी वाला ऑप्शन मैच कर रहा है। ये भी यूनिट वाइज ही हो रहा है, अगर आप देखोगे तो ये भी यूनिट से ही हो रहा है और किसी से नहीं हो रहा है, है ना। चलो तो देखिए, आप अगर इस पूरे क्वेश्चन को यूनिट सिस्टम से भी करते हैं ना तो भी आसानी से हो सकता। मेथड आपको आता है वेल एंड गुड, उससे बेहतर दुनिया में कुछ नहीं हो सकता। लेकिन अगर कहीं दिमाग ना लगे, कहीं अटक जाए, यूनिट काम आती है बच्चों, यूनिट से बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा, तरीका पसंद आया होगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Have a good day, take care.